तो इस Episode में तूबा फर्स्ट लॉर्ड मैनतियांग को लेकर के क्वीन फैमिली में आ जाते हैं और तभी उनका welcome करने के लिए क्वीन फैमिली का फर्स्ट एल्डर आ जाता है। तभी तूबा फर्स्ट लॉर्ड कहता है कि जल्दी से सॉर्ड इमॉर्टल को यहाँ पे बुलाओ क्योंकि मुझे उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मेरा एक डिसाइबल ज़्यादा मुसीबत में है क्योंकि हमारे क्लैन ने फॉरबिडन लैंड में जिस इविल स्पिरिट को सप्रेस करके रखा था वो गलती से अब बाहर आ चुका है। मेरा एक डिसाइबल उससे फाइट कर रहा है, जल्दी से जाओ सॉर्ड इमॉर्टल को यहाँ बुला के लाओ। तभी क्वीन फैमिली के फर्स्ट एल्डर कहते हैं कि सॉर्ड इमॉर्टल अभी बहुत ज़्यादा घायल है। ये सुन करके तौबा फर्स्ट लॉर्ड एकदम हैरान हो जाते हैं और वो कहते हैं आखिर मैं अपनी डिसाइबल को कैसे बचाऊंगा। तभी थंडर ड्रैगन कहता है बुड्ढे तू तो यहाँ लंबी लंबी फेंक रहा था और यहाँ पे तो तेरी कुछ भी नहीं चल रही है। ये कह करके लॉर्ड को कोस रहा होता है। मगर तभी क्वीन फैमिली का फर्स्ट एल्डर बोलता है भले ही हमारे सॉर्ड इमॉर्टल घायल हैं मगर क्वीन फैमिली के जो अभी लॉर्ड है जिनका नाम है लिन फैंग, वो आपकी मदद ज़रूर करेंगे। लिन फैंग का नाम सुनते ही ड्रैगन के तो कान खड़े हो जाते हैं और यही सीन शिफ्ट होता है और हमें फैमिली के बेसमेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे फर्स्ट एल्डर ने सेकंड एल्डर को ये मैसेज भेज दिया था कि उनसे मिलने के लिए टू बाय फर्स्ट लॉर्ड आए हुए हैं और साथ में थंडर ड्रैगन भी, और उनका कोई डिसाइबल फॉरबिडन लैंड में फंस चुका है और उसको बचाने के लिए वो यहाँ पे मदद मांगने के लिए आए हैं। इस बात को सुनकर के साउथ यान कहता है कि क्या तुमने अभी कहा कि कोई थंडर ड्रैगन भी साथ में आया हुआ है उस फर्स्ट लॉर्ड के? ये कहते ही वो कहता है कि मास्टर हमें जल्दी से जाकर के देखना चाहिए, मुझे तो लगता है कि ये मैनतियांग का ही थंडर ड्रैगन है। सीन शिफ्ट होता है और हमें क्वीन फैमिली के मीटिंग हॉल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे थंडर ड्रैगन फर्स्ट एल्डर से कह रहा होता है कि आप जल्दी से जाकर के मास्टर लिंग फैंग से कह दे कि मिलने के लिए मैनतियांग का पेट आया हुआ है और मैनतियांग इस समय खतरे में है। इस बात को सुनकर के फर्स्ट लॉर्ड थंडर ड्रैगन से कहते हैं कि हाँ तुम्हारे बुलाने से क्वीन फैमिली के लॉर्ड यहाँ पे दौड़े भागे चले आ जाएंगे। तभी देखते हैं कि लिन फैंग, एंसेस्टर सुजू और यांग फैमिली के सारे लोग के साथ साथ क्वीन फैमिली का वो सेकंड एल्डर भी आ गया होता है, जिसे देख करके थंडर ड्रैगन एकदम खुश हो जाता है और लिन फैंग के पास दौड़ा भागा आता है और कहता है कि मैंने कहा था ना कि मास्टर यहाँ पे आ जाएंगे मेरा नाम सुनते ही। और ये कह करके वो तुरंत लिन फैंग के पास जाकर के लिपट जाता है और कहता है मास्टर प्लीज मेरी मदद करें, मास्टर तियांग इस समय खतरे में है और वो इस समय फॉरबिडन लैंड में एक इविल स्पिरिट से फाइट कर रहे हैं और वो जो इविल स्पिरिट है वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, वो उनसे नहीं जीत पाएंगे, प्लीज जल्दी से चलें। और तभी वो कहता है कि मास्टर आपके सामने ये जो तूबा फर्स्ट लॉर्ड खड़ा हुआ है ना, इसी की वजह से मेरे मास्टर इतनी बड़ी मुसीबत में है, इसने जानबूझ करके मेरे मास्टर को फॉरबिडन लैंड में ले गया और उन्हें अकेला छोड़ करके यहाँ भाग आया। सुन करके फर्स्ट लॉर्ड तो गुस्सा जाता है और कहता है कि ये ड्रैगन मुझे यहाँ फंसाने की कोशिश कर रहा है। ये सुन करके लिन फैंग कहता है कि आखिर ये सच कह रहा है। और तभी फर्स्ट लॉर्ड ड्रैगन को मारने के लिए आगे बढ़ रहा होता है। तभी ड्रैगन लिन फैंग के पीछे जाके छुप जाता है। तभी फर्स्ट लॉर्ड कहता है तुम छुप करके ही यहाँ बहादुरी दिखाओगे या मुझसे बात करोगे? और ये कह करके वो फिर से ड्रैगन को मारने के लिए आगे बढ़ रहा होता है। ये देख करके लिन फैंग कहता है कि कोई भी मेरे दोस्त के पेट को ऐसे हार्म नहीं कर सकता है। तभी थंडर ड्रैगन लिन फैंग को चढ़ाने लगता है और कहता है कि मास्टर ये बंदा मुझे हमेशा ऐसे बुली करता रहता है और ये तो मेरे मास्टर को छोड़ के यहाँ भाग के भी आ गया और आप देखिए आपके सामने खड़े होकर के ये मुझ पर अटैक करने की कोशिश कर रहा है। ये कह करके वो बड़ा भोला बन जाता है और लिन फैंग के पीछे जाकर के छुप जाता है। और तभी लिन फैंग गुस्सा करके निर्वाणा फायर को रिलीज करने लगता है और फर्स्ट लॉर्ड उस फायर के प्रेशर से ही पीछे जाकर के गिर जाता है। वो समझ जाता है कि लिन फैंग कितना ज्यादा पावरफुल है और उसने वाकई में स्वॉर्ड इमॉर्टल को हराया होगा, तभी तो क्विन फैमिली का ये लॉर्ड बन के बैठा है। तभी थंडर ड्रैगन कहता है कि मास्टर इसे ऐसे मत जाने दीजिएगा, ये हमेशा मुझे बुली करता है। ये सुन करके लिन फैंग और भी ज्यादा भड़क जाता है और एक निर्वाणा ड्रैगन फॉर्मेशन को समन करता है और उस फॉर्मेशन से सीधा फर्स्ट लॉर्ड के ऊपर अटैक करने वाला होता है, जिसे देख करके फर्स्ट लॉर्ड कहता है अरे भाई रुक जा, यहाँ पे सिर्फ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, ये ड्रैगन यहाँ पे मुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है। और ये कह करके वो बेचारा लिन फैंग के सामने घुटने टेक करके माफी मांग रहा होता है और कहता है आप मेरी एक बात तो सुन ले सीनियर। ये कह करके वो बेचारा आगे बढ़ने लगता है और यहाँ पे लिन फैंग को मनाने की कोशिश कर रहा होता है, मगर लिन फैंग इतना गुस्से में होता है कि उसकी बात नहीं सुनता और सिर्फ अपने और प्रेशर को रिलीज करता है। तभी फर्स्ट लॉर्ड एंसेस्टर सुजू से हेल्प मांगता है। तभी एंसेस्टर सुजू आगे आती है और कहती है कि लिन फैंग यहाँ पे जरूर गलत फहमी हुई है, क्योंकि फर्स्ट लॉर्ड ऐसे नहीं है जैसा कि तुम समझ रहे हो, क्योंकि मैं इन्हें पर्सनली जानती हूँ और ये काफी अच्छे इंसान है। इस बात को सुन करके लिन फैंग अपनी फॉर्मेशन को वहां डिस्ट्रॉय कर देता है और फर्स्ट लॉर्ड से कहता है कि खैर बनाए कि आपको एंसेस्टर सुजू पहचानती है, वरना आज आपको मरने से कोई भी बचा नहीं सकता था। और यहाँ पे फर्स्ट लॉर्ड के जान में जान आती है और वो कहता है कि मैं सच बोल रहा हूँ, मैंने मैंग तियांग को फॉरबिडन लैंड में फंसाया नहीं है, हम लोग बस वहाँ इन्वेस्टिगेशन करने गए थे, मगर जो इविल स्पिरिट को सप्रेस करके रखा था वो इविल स्पिरिट पता नहीं कैसे बाहर आ गई। तभी लिन फैंग कहता है कि यहाँ बात करके देर ना करने से अच्छा है हमें आप वहाँ लेकर के चले जहाँ पे मैंग तियांग है। ये सुनते ही एल्डर तुरंत एक पोर्टल बनाते हैं और उन लोगों को लेकर के सीधा फॉरबिडन लैंड में लेकर के चले जाते हैं। देखते ही देखते लिन फैंग और उसकी पूरी टीम फॉरबिडन लैंड में आ जाती है और तभी लेडी गार्ड चारों तरफ ऑब्जर्व करने लगती है और वो कहती है कि फर्स्ट लॉर्ड से कि आखिर आपने उस छोटे से बच्चे को फॉरबिडन लैंड में क्यों लेकर के आए, ये तो एक एशियन बैटल फील्ड है, यहाँ पे तो बड़े बड़े कल्टीवेटर भी आने से डरते हैं और आपने उस छोटे से बच्चे को यहाँ लेकर के आ गए। इस बात को सुनकर के फर्स्ट लॉर्ड उसकी बात को इग्नोर करता है और वहां पे खांसते हुए कहता है कि हमें जल्दी से चल के मैंग तियांग को बचाना चाहिए, ना कि यहाँ पे बहस करना चाहिए। और यही सीन शिफ्ट होता हमें दिखाया जाता है मैंग तियांग के ऊपर वो इविल स्पिरिट और भी ज्यादा प्रेशर लगा रही होती है और लिन फैंग इस चीज को फील कर पा रहा होता है। और तभी हम देखते हैं कि लिन फैंग और भी तेजी से मैंग तियांग की ओर जा रहा होता है और यहीं पे मैंग तियांग के ऊपर वो इविल स्पिरिट अपनी इविल फायर से उसे और भी ज्यादा सप्रेस कर रहा होता है, जिसकी वजह से वो जो शील्ड होती है वो वहां पे क्रैक होने लगती है। और तभी वो इविल स्पिरिट कहता है कि चुपचाप यहाँ पे सरेंडर कर दो और मेरे गुलाम बन जाओ, तो हो सकता है कि मैं तुम्हें यहाँ जिंदा छोड़ दूं। इस बात को सुन करके मैंग तियांग कहता है कि ये तुम भूल जाओ कि मैं तुम्हारे सामने सरेंडर करने वाला हूँ, और रही बात मरने की तो मैं कभी मरने से डरता नहीं हूँ। और वो सेम डायलॉग अपनी फादर की तरह बोलता है। और तभी हम देखते हैं कि मैंग तियांग की शील्ड वहां पे टूट जाती है, क्योंकि लिए इविल स्पिरिट ने अपनी टाइम को और भी ज्यादा बढ़ा दिया था, जिसकी वजह से मैंग तियांग उसको होल्ड नहीं कर पाता है और उसकी शील्ड जैसे ही टूटती है वो पीछे जाकर के गिर जाता है। और तभी वो कहता है कि अब मुझे अपनी फाइनल टेक्निक को यूज करना ही होगा। ये कह करके वो अपनी बेली पे खींच करके पावर अटैक करता है और अपने सेकंड ब्लड लाइन को अवेक करता है। और इसकी वजह से वो इतना ज्यादा पेन में होता है कि उसे आसपास की चीजें तो महसूस ही नहीं हो रही होती। और तभी मौका पाते ही वो इविल स्पिरिट उसकी तरफ एक फॉर्मेशन बना करके उसे सील कर देती है और कहती है कि आज तो तुम्हें मुझसे कोई भी बचा नहीं सकता। और यहाँ पे मैंग तियांग अपनी सेकंड ब्लड लाइन को अवेक करने में लगा होता है और साथ में वो जो इविल स्पिरिट होती है अपने फॉर्मेशन को और भी ज्यादा पावरफुल बना करके मैंग तियांग को टॉर्चर कर रही होती है। और तभी Meng Tiang second blood line awake हो जाती है और वो जैसे ही अवेक होती है उस इविल स्पिरिट के फॉर्मेशन को तोड़ देती है और वो एक फिनिक्स ब्लड लाइन होती है और साथ में उस इविल स्पिरिट के ऊपर कई सारे अटैक कर रही होती है। और इस निर्वाणा फिनिक्स की पावर को देख करके एंसेस्टर सुजू और लिन फैंग सबके सब वहां रुक जाते हैं और तभी लिन फैंग के दिल में दर्द होने लगता है। ये देख करके थंडर ड्रैगन उसकी सोल सी से कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंग तियांग जरूर तुम्हारा ही बेटा है, क्योंकि तुम्हारी ब्लड लाइन और उसकी ब्लड लाइन एकदम सेम है, उसके पास भी निर्वाणा फिनिक्स की पावर है। और बेचारे यहाँ लिन फैंग उसे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा होता कि उसने कब ऐसा कुछ किया होगा। और तभी हम देखते हैं एंसेस्टर सुजू कहती हैं कि लिन फैंग तुम ठीक तो हो? लिन फैंग कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। तभी फर्स्ट लॉर्ड कहते हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा इस मैंग तियांग के पास आइस ब्लड लाइन थी, अब इसके पास फायर ब्लड लाइन भी है। ये लड़का सच में एक हेवनली जीनियस है, इसका फादर भी बहुत ज्यादा पावरफुल होगा। मगर तभी पीछे खड़ा हुआ लिन फैंग यहाँ पे कुछ भी नहीं बोल रहा होता, क्योंकि यहाँ पे वो बेचारा खुद ही बहुत ज्यादा कंफ्यूज होता है। और तभी लिन फैंग कहता है हमें बिना देर के जल्दी से उसके पास पहुंचना चाहिए। तभी वो इविल स्पिरिट कहती है कि बच्चे मैं देखना चाहता हूँ कि आखिर तुम्हारे पास और कितने ट्रेजर्स हैं जो तुम्हारी लाइफ को यहाँ पे बचा सकते हैं। ये कह करके वो अपने डीमन को बाहर निकाल लेता है और वहां पे हंसने लगता है और अपने डीमन चेन को पूरी तरीके से इधर उधर हिलाने लगता है। ये देख करके मैंग तियांग तुरंत अपनी फिनिक्स ब्लड लाइन की पावर को अवेक करके एक फायर बॉल जनरेट करता है और उस इविल स्पिरिट की तरफ फेंक देता है। और ये फायर अटैक जैसे ही इविल स्पिरिट की तरफ आ रहा था वो अपने डिमोनिक चेन को निकाल करके तुरंत उस फायर बॉल को वहीं पे डिस्ट्रॉय कर देता है, जैसे कि सब उसके लिए बच्चों का खेल हो। और तभी वो कहता है कि अगर कोई और ट्रेजर है तो तुम उसको भी बाहर निकाल सकते हो। तभी मैंग तियांग अपनी स्वॉर्ड को निकालता है और उसके अंदर आइस के साथ साथ फायर की पावर को मर्ज करके सीधा उस स्पिरिट के ऊपर अटैक कर देता है। वो इविल स्पिरिट उस अटैक को अपनी तरफ आता हुआ देख करके वहीं पे खड़ी होती है और अपने डिमोनिक चेन को साइड करके कहती है कि मैं इसे तो अपने फोरहेड से ही रोक सकता हूँ। ये कह करके वो उस स्वॉर्ड को अपने फोरहेड से ही रोकने लगता है और देखते ही देखते वो उस स्वॉर्ड को वहां पे डिस्ट्रॉय करके रख देता है। उसके ब्लास्ट की वजह से मैंग तियांग काफी दूर जा करके गिर जाता है, जिसकी वजह से उसे काफी ज्यादा चोट लगती है। और तभी इविल स्पिरिट मौका पाते ही मैंग तियांग को अपनी डिमोनिक चेन से कैप्चर कर लेता है और कहता है कि आज मैं तुम्हें यहाँ पे जला के भून दूंगा, वरना बेहतर ये होगा कि तुम मेरे गुलाम बन जाओ और मेरे सामने सरेंडर कर दो। मगर मैंग तियांग तो लिन फैंग का बेटा था, वो तो कभी भी यहाँ पे अपने फादर की तरह किसी की गुलामी नहीं कर सकता था। वो अभी भी कहता है कि तुम यहाँ पे कुछ भी कर लो, मैं तुम्हारे सामने सरेंडर नहीं करूंगा। ये देख करके लिन फैंग को गुस्सा आ जाता है और वो अपनी ब्रेजिंग को बाहर निकालता है और ब्रेजिंग से सीधा उस इविल स्पिरिट की डिमोनिक चेन पे अटैक कर देता है। और देखते ही देखते हम देखते हैं ब्रेजिंग जा करके सीधा उस डिमोनिक चेन पे टकराने के साथ उस डिमोनिक चेन के तो चिथड़े उड़ा देती है और साथ में उस इविल स्पिरिट के ऊपर भी अटैक करने के लिए चली जाती है। और वक्त रहते ही वो इविल स्पिरिट अपने सामने एक शील्ड बना के बचने की कोशिश कर रहा होता है, मगर तभी हम देखते हैं कि लिन फैंग के अटैक के ब्लास्ट की वजह से मैंग तियांग काफी ज्यादा वीक हो जाता है और वो वहां से नीचे गिरने लगता है। और तभी हम देखते हैं कि वो स्पिरिट कहती है कि आखिर तुम हो कौन और तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम आकर के मेरे ऊपर अटैक कर रहे हो, वो भी छुप करके। और तभी ब्लेजिंग उसके ऊपर और भी सारे अटैक करने लगता है। आफ्टर ऑल उसने उसके मास्टर के बेटे को हर्ट करने की कोशिश की थी, मगर तभी हम देखते हैं लिन फैंग जा करके मैंग तियांग को जा करके बचा लेता है गिरने से। मैंग तियांग उसे देख करके कहता है कि अंकल लिन फैंग आप यहाँ पे आ गए। ये देख करके वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और ये एक काफ़ी अच्छा मोमेंट दिखाया जाता है एक बाप और बेटे को, जिन्हें आपस में नहीं पता होता है कि ये दोनों ही बाप और बेटे हैं। और यहीं पे हमारा ये Episode खत्म हो जाता है। नेक्स्ट Episode और भी ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि लिन फैंग मिलने वाला है मैंग तियांग की माँ से और ये दोनों का जो कन्फ्यूज़न है वो यहाँ क्लियर हो जाएगा।